नमस्कार दोस्तों, ajay recipes में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं इंस्टेंट नींबू का अचार की रेसिपी। हम बताएंगे किस टाइप से आप मात्र 10 से 20 मिनट में एक नींबू का अचार तैयार कर सकते हैं। इंस्टेंट अचार होगा, गुड़ और नींबू की सहायता से बनाया हुआ होगा। जीरो ऑयल रेसिपी है, बहुत ही लाजवाब और शानदार रेसिपी है। आप इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपको जरूरी टिप्स एंड टिक्स मिल सके। आइए मैं आपको दिखाता हूँ इंस्टेंट नींबू का अचार की recipe.
Good morning friends, ajay recipes में आपका स्वागत है। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं ताकि आपको कोई भी हमारा वीडियो सबसे पहले मिल सके।
यदि आप नींबू का अचार बनाने के लिए मैंने नींबू लिए हैं, आधा किलो नींबू लिए हैं और एक कांच की बरनी ली है हमने। इसके अतिरिक्त मैंने नमक लिया है, दो चम्मच सफ़ेद नमक है और एक चम्मच काला नमक है। इन सब की सहायता से हम नींबू का परंपरागत अचार बनाते हैं। इसके लिए नींबू को हम काट लेते हैं, काट के छोटे भागों में कर लेते हैं। नींबू आप कागजी लें, जिसकी सतह पतली हो वो वाले नींबू लें और उन नींबुओं को काट करके उसके बीज अलग कर लें। इस तरीके से हमने ये काट करके बीज अलग कर लिए हैं। अब मैं इन नींबुओं को किसी डब्बे में भर दूंगा और डब्बे में भर करके हम इसके ऊपर नमक डालेंगे। नमक जो हमने लिया है उसमें काला नमक लिया है और सफ़ेद नमक लिया है। इस तरीके से हम नमक डालते हैं तो ये नींबू जल्दी गल जाते हैं। यहाँ पे नमक डाल देंगे, सफ़ेद नमक और काला नमक भी डाल देंगे और डाल करके इसको हम मिक्स कर देंगे, काला नमक और सफ़ेद नमक को, और इसको धूप में रखेंगे 10 से 15 दिन के लिए। मिक्स करने के बाद में ये आपकी परंपरागत तरीके से नींबू का अचार बनाने की एक रेसिपी है, जिसके अंतर्गत जब ये नींबू का छिलका गल जाता है नमक के द्वारा, तब हम उसका अचार बनाते हैं। आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ इंस्टेंट अचार की रेसिपी। आप इस तरीके से मिक्स करके इसको यदि धूप में सुखाते हैं तो ये 10 से 15 दिन में गल करके तैयार हो जाएंगे और इसके बाद में हम इनों का अचार बनाएंगे। यहाँ पे मैंने इंस्टेंट अचार की रेसिपी आपको मैं बता रहा हूँ। उसके लिए मैंने नींबू लिए हैं, इसमें हमने नमक डाल दिया है, काला नमक और सफ़ेद नमक डाला है। जितना सफ़ेद नमक लिया है उससे जस्ट हाफ काला नमक लिया है। इन नींबुओं को हम एक कढ़ाई में पकाएंगे। यहाँ पे मैंने लो टू मीडियम गैस रखी है और इस तरह से नींबू उबालने के लिए रख दिए हैं। पानी का एक बूंद भी हमारे को इस्तेमाल नहीं करना है, किसी भी तरह पानी का उपयोग नहीं करना है, नहीं आपको तेल का उपयोग करना है। यहाँ पे मैंने नींबू लिए हैं और नींबू को डाला है एक कढ़ाई में। उसके बाद में नींबू ने अपना रस छोड़ना शुरू कर दिया। इस तरीके से नींबू जब अपना रस छोड़ देते हैं तो ये सफ़ेद सफ़ेद झाग इसमें बनने लग जाते हैं और इस तरीके विधि से हम इसके छिलके को गला सकते हैं, सॉफ्ट बना सकते हैं। देखिए इस तरीके से नींबू पकना शुरू हो गए और नींबू का जो छिलका था वो भी सॉफ्ट होना शुरू हो गया है। इस तरीके से नींबू की कंसिस्टेंसी हो गई है। ये अभी भी थोड़े कच्चे हैं। यहाँ पे मैंने गुड़ लिया है, जितना नींबू लिया है 250 ग्राम उतना ही हमने गुड़ लिया है। इसके अतिरिक्त मैंने आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है, आधा छोटा चम्मच ही हमने सिका हुआ जीरा पाउडर है वो लिया है। इसके अतिरिक्त हमने गरम मसाला भी लिया है। गरम मसाला भी मैंने आधा छोटा चम्मच ही लिया है। लाल मिर्च, पिसा हुआ जीरा पाउडर और गरम मसाला, तीनों आधा आधा छोटे चम्मच लिए हैं और जितनी आपकी नींबू की क्वांटिटी है उतना ही हमने गुड़ भी लिया है। इन सब की सहायता से हम अचार बनाएंगे। यहाँ पे देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं मुझे नींबू को पकाते हुए और इस तरीके से नींबू सॉफ्ट होने लग गए, गलने लग गए और इसका छिलका भी सॉफ्ट हो गया है। इस तरीके से जब हम नींबू पकाते हैं तो आपका छिलका इंस्टेंट तरीके से पक जाता है। यहाँ पे ये जब नींबू गल करके पक करके तैयार हो जाएंगे तब हम इसमें मसाले मिला देंगे। यहाँ पे मैंने आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर मिलाया, आधा छोटा चम्मच ही मैं जीरा पाउडर भी मिला दूंगा। इसके अतिरिक्त आप गरम मसाला डाल दें, जो घर का बना हुआ गरम मसाला है वो हमने इसमें डाला है आधा छोटा चम्मच। इन सबको डाल करके आप मिक्स कर दें मसालों को। यहाँ पे मैंने हींग लिया है आधा छोटा चम्मच, चौथा छोटा चम्मच है छोटा वाला। इससे हींग से नींबू के गलने की प्रकृति तेज़ हो जाती है और नींबू में एक बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। इसलिए आप जब नींबू का अचार बनाएं तो हींग जरूर डालें। इन सबको डाल करके मिक्स कर लेंगे और अभी हम इसको और पकाएंगे ताकि ये मसाले भी नींबू में पक सकें और इनों का टेस्ट आ सके। यहाँ पे इस स्टेज पे हम गुड़ डाल देंगे। गुड़ हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में कर लिया है। गुड़ आपके घर में जो भी अवेलेबल हो वो डाल दें आप। गुड़ डाल करके इसको मिक्स कर देंगे। गुड़ डालने के बाद में इसमें थोड़ा सा रस निकलेगा, ये और ज़्यादा लिक्विड हो जाएगा क्योंकि गुड़ पानी छोड़ता है, अपना रस छोड़ेगा तो ये सॉफ्ट हो जाएगी आपकी अचार की रेसिपी। इस तरीके से आप जब इस अचार को बनाएंगे तो ये ज़्यादा टेस्टी बनेगा, हेल्थी बनेगा। ये देखिए इस तरीके से गुड़ ने अपना पानी छोड़ना शुरू कर दिया, रस छोड़ना शुरू कर दिया और यहाँ पे ये एक अचार, सॉफ्ट अचार बन करके तैयार होने लग गया। गुड़ जैसे जैसे पिघलेगा और ज़्यादा टेस्टी अचार बनेगा। गुड़ को डालने के बाद भी कम से कम आप सात से आठ मिनट तक इसको पकाएं। गैस आपको लो टू मीडियम ही रखनी है, धीमी आंच पे इसको पकाना है। जितना धीमी आंच पे आप इसको पकाएंगे उतना ही टेस्टी अचार आपका बन पाएगा। यहाँ पे इस तरीके से गुड़ और नींबू पकने लग गए और ये नींबू भी सॉफ्ट हो गए हैं, खाने के हिसाब से ये रेडी हो गए हैं। इंस्टेंट अचार की रेसिपी है जिसको हमने जीरो ऑयल में बनाया है। ये ध्यान रखना है, अचार में आपको पानी की एक बूंद का भी इस्तेमाल नहीं करना है, तेल की भी एक बूंद का भी इस्तेमाल नहीं करना है। इस तरीके से गुड़ ने सारा पिघल करके इतना लिक्विड आपका हो गया है और ये अचार बन करके इस तरीके से तैयार हो गया है। आप दो तीन मिनट और पका लें ताकि ये नींबू के छिलके और ज़्यादा सॉफ्ट हो सके। नींबू का सारा रस इस गुड़ के रस में आ गया है और ये रस जो है वो बहुत ही लाजवाब है। इसका स्वाद बहुत ही टेस्टी है क्योंकि नींबू की वजह से खट्टा है, नमक की वजह से खट्टा है, गुड़ की वजह से मीठा है, तो एक khatta metha achar बन करके तैयार हो गया। ये देखिए अचार की रेसिपी बन करके तैयार हो गई। सॉफ्ट अचार की रेसिपी है। आप इसे पूड़ी के साथ, आप इसे पराठे के साथ परोस सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में भी ये डाल सकते हैं।
आप जब नींबू का अचार बनाएं तो उसमें बीज निकाल दें ताकि बीज खाने में ना आए। इस तरीके से अचार की रेसिपी बन करके तैयार होगी। बहुत ही लाजवाब रेसिपी है, इंस्टेंट रेसिपी है जिसे आप बना सकते हैं। वर्तमान में नींबू बहुत मात्रा में आ रहा है। इस तरह के नींबू के अचार की आप रेसिपी बनाते हैं तो आप इसे पूरे एक साल तक भी स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। हाँ, आप एक चीज़ का ध्यान रखें, यदि आप इसको लॉन्ग समय तक रख रहे हो तो इसको धूप में ज़रूर रखें। लगभग पाँच से सात दिन किसी एयर टाइट कंटेनर में कांच के बर्तन में डाल करके रखें। आप जब नींबू को लॉन्ग समय तक रखते हैं तो इसको कांच के बर्तन में ही रखें, प्लास्टिक के बर्तन में ना रखें। एयर टाइट कंटेनर में कांच के बर्तन में आप डाल करके रखेंगे तो ज़्यादा समय तक चलेगा। इस तरीके से हमने एक हेल्थी नींबू के अचार की रेसिपी बनाई है। उम्मीद है कि आपको ये बहुत पसंद आई होगी। यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। इस तरीके से मैंने इसको एयर टाइट कांच के बर्तन में डाल करके रख दिया है और इसको पाँच से सात दिन तक मैं धूप में ज़रूर रखूँगा ताकि ये लॉन्ग लाइफ हो सके, ज़्यादा दिनों तक चल सके। उम्मीद होगी मेरी आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं, अपने कोई अनुभव हो तो दें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में। थैंक्स।